अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. चलिए तो शुरुआत करते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं Baingan Ka Bharta। बहुत ही कम चीज़ों में हम बहुत ही टेस्टी सा Baingan Ka Bharta बनाएंगे। इसमें किसी भी तरीके का मसाला इस्तेमाल नहीं होता है, बहुत ही सिंपल बनती है। आइए तो बनाना शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर आधा किलो बैंगन लिया है और इसे अच्छी तरह से धो दिया है। अब हम इस पे डाल देंगे थोड़ा सा तेल और इस पे इस तरह से हाथों की मदद से लगा लेंगे। तीनों बैंगनों को हमने अच्छी तरह से तेल लगा लिया है। अब हम इन्हें भून लेंगे। मैं यहाँ पर बाहर चूल्हे पर लेकर आई हूँ भूनने के लिए। आप चाहे तो घर में गैस पर भी भून सकते हैं और चाहे तो आप तवे में रखकर भी भून सकते हैं। हमारे यहाँ पर चूल्हा जो है लगा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना वहाँ पर भून लिया जाए, क्योंकि चूल्हे में जो भुना हुआ बैंगन का टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा आता है। देखिए तो बैंगन जो है वो भुनना शुरू हो चुकी है और अब हम इसे पाँच मिनट से दोबारा से पलटेंगे और इसी तरह से हमें इसे पच्चीस मिनट तक कम से कम पकाना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर अंदर काफ़ी सारे कोयले हैं जो जले हुए हैं, तो इसी में जो है ये बैंगन अच्छी तरह से भुन जाएंगी। हम जो है इसे फूकने की मदद से हवा दे रहे थे ताकि जो कोयले जल रहे हैं वो बुझे ना। बैंगन भुनने के लिए मैंने अपनी पड़ोसी से मदद ली, क्योंकि कोयले जो है वो बुझ रहे थे और मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, तो उन्होंने मुझे कोयले जला के दिए। ये उन्हीं का चूल्हा है और ये इस पर ही खाना बनाते हैं, तो इन्हें आइडिया था कि किस तरह से आग जलती है, तो मैंने इनकी मदद से जो है वो बैंगन भून लिए थे। देखिए बीस मिनट बाद जो है हमें बैंगन भून कर मिल चुके थे और इस पे थोड़ी सी राख लगी हुई थी, तो इसे हमने पानी से धो दिया। इसके बाद जो है हम इसके छिलके निकाल लेंगे इस तरह से। हमें गर्म है तब तक ही इसके छिलके निकाल लेना है, क्योंकि जब ये ठंडा हो जाता है तो छिलके जो है वो अच्छी तरह से नहीं निकलते हैं और निकालने में भी काफ़ी टाइम जाता है। इसलिए आप जब भी बैंगन भूने तो गर्म में ही छिलके निकालें। देखिए तो तीनों बैंगन के जो है छिलके हमने अच्छी तरह से निकाल लिए हैं। अब मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि इस बैंगन में कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। हमें कभी भी बैंगन को चेक करके ही लेना चाहिए भुनने के बाद। कभी-कभी क्या होता है बैंगन के ऊपर जो है वो दाग नहीं होता है, पर अंदर जो है ख़राब होता है और उसमें कीड़ा भी होता है। तो जब भी आप Baingan Ka Bharta बनाएं तो आप इसे चेक करके ही बनाएं। अब हम इसे बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। मैं यहाँ पर प्याले में ही इस तरह से चॉप कर रही हूँ। आप चाहे तो चॉपिंग बोर्ड पर रखकर भी इसे चॉप कर सकते हैं। देखिए तो बैंगन जो है वो चॉप हो चुकी है। अब हम इसे साइड कर कर रख देंगे।
मैंने यहाँ पर एक खुला बर्तन ले लिया है और इसमें डाल देंगे दो से तीन टेबलस्पून तेल। तेल को हमें अच्छी तरह से गर्म होने देना है। इसके बाद हम डाल देंगे प्याज। मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ की प्याज को स्लाइस में काट कर ले लिया था। आप चाहे तो चॉप कर कर भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे ढक देंगे और दो मिनट तक ढक कर पकाएंगे। दो मिनट ढक कर रखने के बाद अब हम ढक्कन निकाल लेंगे और इसे दो मिनट और हल्का ब्राउन होने तक के पकाएंगे। अब हम इसमें डाल देंगे हमारा चॉप किया हुआ बैगन और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम इसे ढक कर 10 मिनट के लिए रख देंगे और दरमियान में हमें चम्मच चलाते रहना है। हमें इसे लो फ्लेम पर ही पकाना है। देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसका ढक्कन हटा लेंगे और इसमें डाल देंगे तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक मुट्ठी हरा धनिया बारीक काट कर उसे इस तरह से डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है हमें। और इसके बाद हम इसे ढक्कन ढककर दो मिनट तक पकाएंगे और गैस को बंद कर लेंगे। देखिए तो तैयार है हमारा Baingan Ka Bharta। बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करें। इंशाल्लाह मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।